हाय बच्चों, welcome to paper hacker YouTube channel. पिछले वीडियो में हमने प्रश्न नंबर सिक्स तक आप लोग को पढ़ाया था, BA part one second semester polity. Okay बच्चों, तो आगे हम लोग प्रश्न नंबर सेवन पढ़ेंगे। वीडियो ला, में लास्ट तक बने रहिएगा और देखते रहिएगा। आगे हमें जो है प्रश्न नंबर सेवन अब आप लोग को बताने जा रहे हैं, BA part one second semester. Okay, देखिए यहाँ BA part one semester second का polity, BA part one semester second का पॉलिटी पढ़ाएंगे। पिछले वीडियो में प्रश्न नंबर सिक्स तक बताए थे। नेक्स्ट हम जो है प्रश्न नंबर सेवन आज इसका बताने जा रहे हैं। देखिए क्या कह रहा है प्रश्न नंबर सेवन बच्चों, देखिए यहाँ, उत्तर व्यवहारवाद क्रांति के उदय के कारण, उत्तर व्यवहारवाद क्रांति का उदय का कारण बताना है, उसका जन्म एवं इसके आधारभूत इसके आधारभूत लक्षणों का उल्लेख करना है। इसके आधारभूत लक्षण क्या थे उसका उल्लेख भी करना है, ठीक है। अथवा में यहाँ दिया हुआ है, देखिए यहाँ, उत्तर व्यवहारवादी क्रांति पर निबंध लिखिए। उत्तर व्यवहारवादी क्रांति पर एक निबंध भी लिखना है। ओके बच्चों, नेक्स्ट देखिए यहाँ, उत्तर व्यवहारवाद, उत्तर से अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। उत्तर क्या है? उत्तर व्यवहारवाद क्रांति का जन्म व्यवहारवादी रूढ़ितावादी जड़ता, व्यवहारवादी रूढ़ितावादी कुछ जो है चीजें ट्रेडिशनल परंपरागत रूढ़ितावादी चली आती हैं, उस पे जो है देखिए कौन सी चली आती हैं, रूढ़ितावादी <coughs> रूढ़ितावादी कुछ लक्षण जो है रूढ़ितावादी जो है चली आती हैं, और जड़ता और दिशाहीनता के कारण हुआ, जड़ता और दिशाहीनता के कारण हुआ। डेविड ईस्टन ने सन 1969 में जो है American political science American political science association के अपने अध्यक्षीय भाषण में कहा था, एसोसिएशन के अपने अध्यक्षीय भाषण में कहे थे कि व्यवहारवादी क्रांति से हम अपने व्यवहारवादी क्रांति से हम अपने विश्लेषण को सार्थकता नहीं दे सकते हैं। हम अपने विश्लेषण को क्या कर सकते हैं, सार्थकता नहीं प्रदान कर सकते हैं। अतः हमें उत्तर व्यवहारवादी बनना होगा। अतः हमें क्या करना होगा, उत्तर व्यवहारवादी बनना होगा, ठीक है। उत्तर व्यवहारवादी क्रांति के उदय निम्नलिखित कारण है, जो या अभी हमने प्रश्न में बताया आप लोग को कि व्यवहारवादी क्रांति के उदय के कारण, उसी तरह उत्तर व्यवहारवादी क्रांति के उदय जो हुए उसके निम्नलिखित कुछ कारण हैं, इसलिए जो है उस कारण को पढ़ते हैं हम लोग। क्या करें बच्चों, देखिए यहाँ, यह व्यवहारवादी के विरुद्ध एक प्रतिक्रिया है। यह व्यवहारवादी के विरुद्ध क्या है, एक प्रतिक्रिया है। क्या प्रतिक्रिया है बच्चों? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद व्यवहारवादी प्रयासों के माध्यम से राजनीति विज्ञान को विश्वसनीय, सैद्धांतिक एवं वैज्ञानिक रूप देने के प्रयास होने लगे, किए गए। ठीक है, तो द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था बच्चों? Second world war, second world war जब हुआ था तो 1939 में हुआ था। कितने वर्षों तक चला? छह वर्षों तक, और 1945 में जाके जो है खत्म हुआ। ठीक है, तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो है क्या होने लगे थे, कुछ प्रयास ऐसे होने लगे थे जो वैज्ञानिक रूप देने का प्रयास करने लगे, लेकिन इसके बावजूद लेकिन इसके बावजूद जो है स्वयं कई व्यवहारवादी इन प्रयासों को अपर्याप्त एवं अपूर्ण मानने लग गया गया। स्वयं व्यवहारवादी प्रयासों को अपूर्ण और अपरस्परवादी मानने लगा आदमी। ठीक है बच्चों, देखिए कहाँ थे बच्चों हम लोग, देखिए यहाँ अपर्याप्त एवं अपूर्ण अनुभव करने लगे थे। ठीक है, सेकेंड नंबर पॉइंट देखिए क्या कह रहा है। ऐसा माना गया कि सामाजिक विज्ञानों की अध्ययन पद्धतियों को प्राकृतिक नियमों की तरह लागू करना घातक है। सामाजिक विज्ञान और की अध्ययन पद्धतियों को प्राकृतिक नियमों जो है की तरह लागू करना क्या है, घातक सिद्ध होने लगा, क्योंकि समाज एवं व्यक्ति की प्रकृति परिवर्तनशील होती है। समाज और व्यक्ति की प्रकृति क्या होती है, परिवर्तनशील होती है, चेंजिंग आते रहते हैं। अतः उनका अध्ययन प्राकृतिक विज्ञानों की तरह संभव नहीं है। अतः उनका अध्ययन जो है प्राकृतिक विज्ञानों की तरह क्या है, संभव, पॉसिबिलिटी नहीं हो पाया। अतः व्यवहारवादी द्वारा किया गया यह विभाजन कृत्रिम है कि व्यक्त का औपचारिक व्यवहार एवं उसकी अचेतन की आकांक्षाएं जो हैं अवांछनीय रूप से जुड़े हुए हैं। किस रूप से जुड़े हुए हैं बच्चों? अवांछनीय। देखिए यहाँ अवांछनीय, थोड़ा सा हार्ड वर्ड है, इसको इसलिए लिख दे रहे हैं हम बच्चों, देख लीजिए यहाँ आप लोग, अवांछनीय रूप से जुड़े हुए हैं। ठीक है, सेकंड नंबर पॉइंट क्या कह रहा है, थर्ड नंबर पॉइंट, उत्तर व्यवहारवाद एक तरह से व्यवहारवादी शोध के प्रति जो है, उत्तर व्यवहारवाद व्यवहारवादी शोध के प्रति असंतोष का परिणाम है। असंतोष का क्या है, परिणाम है। व्यवहारवादी शोध में तथ्य मूल्य विच्छिन्नता पर बल दिया गया। व्यवहारवादी में तथ्य मूल्य विच्छिन्नता पर क्या किया गया, बल दिया गया। ठीक है, व्यवहारवाद में मूल्यों के मूल्यों के अध्ययन को वैज्ञानिकता की दुर्बलता माना गया है। वैज्ञानिकता के क्या किया गया, दुर्बलता माना गया, वीकनेस पॉइंट माना गया। ठीक है, तथा तथ्य प्रधान अध्ययन को विज्ञान के जो है क्या किया गया, तथ्य प्रधान अध्ययन विज्ञान के पर्याय माना गया है, विज्ञान के पर्याय माना गया है। क्योंकि तथ्य, तथ्य जो है क्या कह रहे हैं, देखिए यहाँ, क्योंकि तथ्य जो है कहाँ थे बच्चों हम? देखिए, क्योंकि तथ्य जो है किधर है, देखिए व्यवहारवादी मूल्यों के वांछनीय पर बल दिया गया। व्यवहारवादी में मूल्यों के अध्ययन का शाइनिंग कर रहा है। वैज्ञानिकता की दुर्बलता माना गया है, वैज्ञानिकता के क्या किया गया, दुर्बलता माना गया, ठीक है। तथा तथ्य प्रधान अध्ययन को विज्ञान का क्या किया गया, पर्याय माना गया है। यहाँ ही तक पढ़ाए थे, इस लाइन को फिर से रिपीट किए हैं बच्चों हम लोग, क्योंकि तथ्य प्रधान अध्ययन वस्तुतः स्थिति अर्थात अध्ययन है, लेकिन उत्तर व्यवहारवादियों का मानना है कि तथ्य और मूल्य दोनों ही व्यक्ति के संदर्भ में प्रासंगिक है, दोनों ही व्यक्ति के मूल्यों के प्रासंगिक है, अतः इन दोनों में भेद करना क्या है, कृत्रिम है, ठीक है। राजनीति विज्ञान को सही अर्थों में राजनीतिक एवं राजनीति विज्ञान को जो है सही अर्थों में अगर माने हम तो राजनीतिक एवं वैज्ञानिक दोनों ही रूपों में जीवंत होना चाहिए। दोनों ही रूपों में क्या होना चाहिए, जीवंत होना चाहिए, एक जीवन में होना चाहिए, ठीक है। इसलिए मूल्यों को नकारा नहीं जाना चाहिए, मूल्यों को क्या करना चाहिए, नकारा नहीं जाना चाहिए, नकार नहीं सकते हैं, उसको मान नहीं सकते हैं, ठीक है। फोर नंबर पॉइंट देखिए क्या कर रहा है, व्यवहारवादी क्रांति के साथ ही समाज, राज्य व्यवस्थाएं और विश्व अनेक संकटों और समस्याओं से घिर गए। व्यवहारवादी क्रांति के फलस्वरूप क्या हुआ, समाज, राज्य व्यवस्थाएं और विश्व अनेक संकट भरी विपदाओं से, समस्याओं से क्या हो गया, घिर गया बच्चों। और क्या हुआ, उदाहरण के लिए आणविक युद्ध का भय, अमेरिका में काले और गोरों का विभेद, तानाशाही शासन की बढ़ती हुई संभावनाएं और प्रवृत्तियां, वियतनाम में अघोषित युद्ध, जनसंख्या विस्फोट आदि होने लगे थे। किंतु राजनीति को विशुद्ध विज्ञान बनाने की अभिलाषा में व्यवहारवादियों ने समाज और विश्व मानवता के प्रति अपने दायित्वों की उपेक्षा की, ठीक है। उत्तर, उत्तर व्यवहारवादियों को जो प्रश्न कुरेद रहा था वह यह था कि उच्च तकनीकी पर्याप्त और परिष्कृत शोध उपकरणों के प्रयोगों की उपयोगिता क्या थी, शोध प्रयोगों की उपयोगिता क्या थी। यदि राजवैज्ञानिक इस स्थिति में नहीं भी नहीं थे कि वे समकालीन सामाजिक और राजनीतिक संकटों को समझ सकें, समकालीन राजनीतिक समाजों और संकटों को क्या करें, राजनीतिक समझ सकें, ये भी स्थिति में नहीं थे, तो और उनके समाधान की भी जो है दिशा में योग दे सकें, उनके समाधान की दिशा में भी क्या कर सकें, योग दे सकें, ठीक है बच्चों। देखिए आगे जो है उत्तर व्यवहारवादी के लक्षण भी कुछ थे, वो लक्षण हम लोग पढ़ेंगे। क्या लक्षण थे बच्चों, देखिए यहाँ उत्तर व्यवहारवादी के लक्षण थे। देखिए क्या कह रहा है उत्तर व्यवहारवादी के लक्षण, ठीक है। डेविड ईस्टन ने, डेविड ईस्टन ने क्या करा, उत्तर व्यवहारवाद के दो प्रमुख लक्षण बतलाए। कितने प्रमुख लक्षण बताए? दो प्रमुख लक्षण बताए, ठीक है, टू टाइप्स। शोध की सार्थकता, रिलेवेंस और कार्यनिष्ठता। डेविड ईस्टन ने उत्तर व्यवहारवादी की सात मान्यताओं का उल्लेख इस प्रकार किया जिन्हें वह प्रासंगिकता के सिद्धांत रिलेवेंस कहकर पुकारते हैं, जिन्हें वह प्रासंगिकता के सिद्धांत रिलेवेंस कहकर पुकारते हैं, ठीक है। प्रविधि से पूर्व सार। उत्तर व्यवहारवादियों का कहना है कि व्यवहारवादी तकनीक जो है वो तथ्यों, विषय वस्तु, सार के ऊपर प्रधानता, सार के ऊपर क्या करते हैं, प्रधान, प्रधानता देते हैं, सार के ऊपर प्रधानता देते हैं। उत्तर व्यवहारवादियों का यह मानना है कि प्राय तथ्य और तकनीक दोनों का साथ साथ उचित प्रयोग किया जाना चाहिए। तथ्य और तकनीक जो है दोनों का साथ साथ उचित प्रयोग करना चाहिए, और ऐसा, और ऐसा संभव भी है। ऐसा क्या है? संभव भी है, ठीक है। तथ्यों को बलि चढ़ाकर व्यवहारवादी प्राय तकनीक के पीछे भागते रहे। तथ्य जो है उसको क्या करते हैं, बलि चढ़ाकर व्यवहारवादी तकनीक प्राय तकनीक के पीछे भागते रहे हैं, जबकि, जबकि उत्तर व्यवहारवादी कहते हैं कि अनुसंधान के लिए परिष्कृत उपकरणों का विकास करना उपयोगी है, परंतु उससे भी अधिक महत्वपूर्ण बात वह उद्देश्य है जिसके लिए इन उपकरणों को प्रयोग में लाया जा रहा है। इन उपकरणों को क्या किया जा रहा है, प्रयोग में लाया जा रहा है। उत्तर व्यवहारवादियों के अभिमत व्यवहारवादियों को चाहिए कि वे जो है महत्वपूर्ण समसामयिकी सामाजिक समस्याओं तथ्यों के साथ प्रयोजनात्मक रूप से अपने शोध कार्य की प्रासंगिकता स्थापित करें। शोध कार्य की प्रासंगिकता क्या करें, स्थापित करें, स्टेबल करें। यदि यह कहने के मार्ग में उनकी शोध तकनीक या उनकी शोध तकनीक या पेराडिम बाधक है, पैराडिम क्या है, बाधक है, तो भले ही तकनीक छोड़ दें, भले ही तकनीक छोड़ दें पर प्रासंगिकता न छोड़ें। तकनीक छोड़ दें पर प्रासंगिकता को क्या करना है, नहीं छोड़ना है, ठीक है बच्चों। आगे देखिए क्या कह रहा है, तकनीक छोड़ दें पर प्रासंगिकता को क्या करना है, हम लोग को नहीं छोड़ना है, ठीक है। व्यवहारवादियों नारा क्या था, व्यवहारवादिता का नारा क्या था? अस्पष्ट होना जितना बुरा था, गलत होना उतना बुरा नहीं।
अस्पष्ट होना उतना बुरा नहीं था जितना गलत होना बुरा था, ठीक है। अस्पष्ट रहना पॉसिबल था, लेकिन उसको जो है गलत होना उतना पॉसिबल बुरा नहीं था। वही वही यहाँ पर उत्तर व्यवहारवादियों के विपरीत नारा दिया गया कि अप्रासंगिक सुनिश्चितता से अस्पष्ट होना कम बुरा था, अस्पष्ट होना कम बुरा था, ठीक है। समा सेकेंड नंबर पॉइंट क्या कह रहा है देखिए यहाँ, सामाजिक परिवर्तन पर बल, सामाजिक परिवर्तन पर बल भी दिया गया बच्चों। देखिए यहाँ व्यवहारवाद में मामूली परिवर्तनों के संबंध में रूढ़िवादी विचारधारा छिपी हुई है। रूढ़िवादी विचारधारा क्या हुई है? छिपी हुई थी, ठीक है। तो उत्तर व्यवहारवाद मूल्यों के संदर्भ में परिवर्तन का समर्थन करता है। उत्तर व्यवहारवादी व्यापक मूल्यों के संदर्भ में क्या करता है? परिवर्तन करता है। व्यवहारवादी आने अन, अन, जाने अनजाने परिवर्तन विरोधी रूढ़िवादी हो जाते हैं। जाने भी जाने परिवर्तनवादी क्या होते हैं? रूढ़िवादी हो जाते हैं, ठीक है बच्चों। परिवर्तन विरोध, परिवर्तन विरोध व्यवहारवाद के प्रणाली शास्त्र और तकनीक में निहित है। व्यवहारवादी के प्रणाली शास्त्र और तकनीक में निहित है। व्यवहारवादी तथ्यों के वर्णन और विश्लेषण तक अपने को सीमित रखता है। व्यवहारवादी के तकनीक विश्लेषण और अपने को सीमित रखता है। उन तथ्यों के व्यापक संदर्भ को उनकी सामाजिक, उनकी सामाजिक प्रासंगिकता को समझने की आवश्यकता है। प्रासंगिकता को क्या कर रहा है? समझने की आवश्यकता है, पर ध्यान नहीं देता क्योंकि वह समझता है कि यह उसके क्या, यह उसके जो है क्या करता है, प्रणाली शास्त्र, प्रणाली शास्त्र में, प्रणाली शास्त्र में जो है के अनुसार वर्जित है। प्रणाली शास्त्र के अनुसार क्या है? वर्जित है, मना है, ठीक है। सामाजिक प्रासंगिकता को व्यापक संदर्भ में समझना शायद उसके पैराडियम की आवश्यकताओं के अनुरूप नहीं हो सकता है, उसके पैराडियम की आवश्यकताओं के अनुरूप नहीं हो सकता है, ठीक है। अतएव यह व्यापक संदर्भ में की ओर उदासीन ही रहता है। उदासीन क्या रहता है? ही रहता है, ठीक है। इस सब का परिणाम यह हुआ कि व्यवहारवादी ने एक ऐसी, व्यवहारवादी ने एक ऐसी सामाजिक रूढ़ितावादी का रूप ले लिया, सामाजिक रूढ़ितावादी का क्या किया, रूप ले लिया कि केवल धीमी गति से होने वाले परिवर्तनों के लिए ही गुंजाइश थी। धीमी वादी परिवर्तनशील के होने की ही गुंजाइश रही, ठीक है। थर्ड नंबर पॉइंट देखिए यहाँ, समस्याओं के विश्वसनीय निदान की आवश्यकता। समस्याओं के विश्वसनीय जो निदान है उनकी आवश्यकताएं भी कुछ थी, वो आवश्यकताएं बता रहा है, ठीक है।
उत्तर व्यवहारवादियों के, उत्तर व्यवहारवादियों के अनुसार राजवैज्ञानिकों को मानव जाति की आवश्यकताओं को पूरा तथा संकेतों का समाधान जो है करने में सहायता करनी चाहिए। संकेतों का समाधान करने में क्या करना चाहिए? सहायता करना चाहिए, हेल्प करना चाहिए। ओके बच्चों, व्यवहारवादियों ने राजनीतिक यथार्थताओं से अपना नाता तोड़ लिया था। अपना नाता क्या कर लिया था? तोड़ लिया था, टूट गया था। व्यवहारवादी अन्वेषण का लक्ष्य यदि वास्तव में तथ्यों की गहराई तक पहुंचना था, तथ्यों की गहराई तक पहुंचना था, तो यह कैसे संभव माना जा सकता है कि राजवैज्ञानिक स्थिति की यथार्थताओं के प्रति अपनी आंखें सर्वदा बंद रखे। आंखें क्या करें? सर्वथा अपनी आंखें बंद रख सकें। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा होगा आप लोग को। यह युग संकट नहीं समझ में आएगा उस पॉइंट को आप लोग बोल दीजिएगा, फिर नेक्स्ट वीडियो में उसको बना के हम दिखा देंगे आपको। ठीक है, यह युग संकट और चिंता का युग था। यह युग संकट और चिंता का युग था और व्यवहारवाद के अमूर्त प्रत्ययों एवं अवधारणाओं में व्यक्ति तथा समाज की व्यापक एवं गंभीर समस्याओं की समाधान की क्षमता जो थी नहीं थी। व्यक्ति तथा समाज की व्यापक एवं गंभीर समस्याओं के समाधान की क्षमता उसमें नहीं थी। राजनीति शास्त्र और का औचित्य उसी स्थिति में सर्वमान्य होगा जबकि समाज में व्याप्त, समाज में व्याप्त विषमताओं, संघर्षों, आकांक्षाओं, संदर्भों एवं चिंताओं के उचित समाधान किए जाएं। चिंताओं के उचित समाधान किए जाएं। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं क्या कह रहा है। <coughs> उचित समाधान किए जाएं। ठीक है, तो आप देखते हैं क्या कह रहा है, क्या समाधान किए जाएं। उत्तर व्यवहारवादियों का मूल उद्देश्य राजनीति शास्त्र की मदद करना है ताकि इस संकट से बचा जा सके, जिससे मानव जाति का वास्तविकता आवश्यक को पूरा किया जा सके, जिससे मानव जाति की वास्तविकता का आवश्यक पूरा किया जा सके। फोर्थ नंबर पॉइंट देखिए बच्चों क्या कह रहा है, मूल्यों की महत्वपूर्ण भूमिका। मूल्यों की महत्वपूर्ण भूमिका क्या थी? उत्तर व्यवहारवादियों के अनुसार कोई भी ज्ञान, उत्तर व्यवहारवादियों के अनुसार कोई भी ज्ञान जो है, कोई भी ज्ञान, एनी टाइप्स नॉलेज, ठीक है, मूल्यात्मक दृष्टि से न तो तथ्यों एवं प्रासंगिक यथार्थताओं से तटस्थ रहा और न ही रह सकता है। व्यवहारवादियों ने मूल्यों के महत्व को सर्वथा अस्वीकार न करते हुए भी विज्ञानवाद और <coughs> मूल्य निरपेक्ष दृष्टिकोण पर इतना जोर दिया था कि व्यवहार व्यवहारिक दृष्टि से मूल्यों को सर्वथा जो है उपेक्षणीय मान लिया गया था, उपेक्षणीय मान लिया गया था। इस स्थिति ने राजनीति विज्ञान को नीरस तथा प्रयोजनहीनता बना दिया। इस स्थिति ने राजनीति विज्ञान को क्या किया? निरपेक्षता बना दिया और प्रयोजनहीन, जिसमें प्रयोजन नहीं हो सके वो प्रयोजनहीन बना दिया। ठीक है, राजनीति में मूल्यों का बहुत अधिक महत्व है। राजनीति में मूल्यों का क्या है? बहुत अधिक महत्वपूर्ण है और वैज्ञानिकता के नाम पर राजनीतिक जो है अध्ययन से मूल्यों को बहिष्कृत नहीं किया जा सकता। वैज्ञानिकता के नाम पर जो है राजनीतिक अध्ययन से मूल्यों को बहिष्कृत नहीं किया जा सकता है। ठीक है, वस्तुतः उत्तर व्यवहारवादियों ने मूल्यों की निर्णायक भूमिका को रचीकार किया है। मूल्यों की निर्णायक भूमिका को क्या किया है? रचीकार किया है। ठीक है, वे वे इस बात पर बल देते हैं कि यदि ज्ञान को सही प्रयोजन के लिए प्रयोग में लाना है तो मूल्यों को उनकी केंद्रीय स्थिति प्रदान करनी होगी। ज्ञान को सही केंद्रित स्थान पर लाना है तो मूल्यों की क्या करनी होगी? उनकी केंद्रीय स्थिति प्रदान करनी होगी। ठीक है बच्चों, फाइव नंबर पॉइंट देखिए क्या कर रहा है, बुद्धिजीवियों की भूमिका। इसमें बुद्धिजीवियों की भी कुछ भूमिका रही है। वो क्या भूमिका रही है बुद्धिजीवियों की भूमिका जो है, देखिए यहाँ, उत्तर व्यवहारवादियों ने राजनीति शास्त्र को यह भी याद दिलाना चाहा कि बुद्धिजीवी होने के नाते समाज में उनकी अपनी एक भूमिका है। बुद्धिजीवी होने के नाते समाज में उनकी अपनी एक भूमिका है। क्या भूमिका है? राजनीति, राजनीति जो है, राजनीति, राजनीति जो है, देखिए यहाँ क्या कह रहा है, राजनीति, राजनीति वैज्ञानिक बुद्धिजीवियों होने के नाते यदि मानवीय मूल्यों के प्रति प्रतिबद्धता नहीं है तो वह अपनी उचित <coughs> भूमिका नहीं निभाता। वह अपनी उचित भूमिका क्या करता? नहीं निभाता, वरन अपने दायित्व से विमुख हो जाता है। अपने दायित्व से क्या होता है? विमुख हो जाता है, हट जाता है। ठीक है, सिक्स नंबर पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, कर्मनिष्ठा विज्ञान, कर्मनिष्ठा विज्ञान। ठीक है, उत्तर व्यवहारवादी कर्मनिष्ठा पर बल देते हैं और उनका कथन है कि राजनीति विषयों के अध्ययनकर्ता को समाज को पुनर्निर्माण के कार्य में रत होना चाहिए। समाज के पुनर्निर्माण कार्य में क्या होना चाहिए? रत होना चाहिए, लीन होना चाहिए, उसमें लगे रहना चाहिए। उनका मत है कि ज्ञान व्यवहार रूप से सार्थकता होना चाहिए। ज्ञान क्या होना चाहिए? व्यवहारिक रूप से सार्थक होना चाहिए। ज्ञान का क्रियात्मक होना अवश्य है। ज्ञान का क्या होना? क्रियात्मक होना अवश्य है। उत्तर व्यवहारवादियों के अनुसार प्रत्येक शोधकर्ता को ऐसा शोध करना चाहिए। कैसा शोध करना चाहिए? जिसका समसामयिक समस्याओं के सुलझाने में योगदान हो। समसामयिक समस्याएं जो हैं उनको सुलझाने में उसका योगदान रहे, ठीक है। अतः राजनीति विज्ञान को मनन विज्ञान के स्थान पर कार्य विज्ञान बनना चाहिए। राजनीति विज्ञान को मनन विज्ञान के स्थान पर, कौन विज्ञान के स्थान पर? मनन, मनन विज्ञान के स्थान पर कार्य विज्ञान बनना चाहिए। सेवन नंबर पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, व्यवसाय का राजनीतिकरण। जो व्यवसाय है उसका राजनीतिकरण कर रहा है, ठीक है। तो क्या है, उत्तर व्यवहारवादियों की मान्यता है कि राजनीति शास्त्रियों को समाज में सकारात्मक भूमिका अदा करनी चाहिए। राजनीति शास्त्रियों को क्या करना चाहिए? समाज में जो है सकारात्मक भूमिका अदा करनी चाहिए, सकारात्मक भूमिका अदा करनी चाहिए, जिससे समाज के, जिससे समाज के जो है उद्देश्यों को एक सुव्यवस्थित दिशा प्रदान की जा सके, समाज के व्यवस्थियों को सुव्यवस्थित दिशा प्रदान की जा सके। अतः बुद्धिजीवियों के संघों और समुदायों, बुद्धिजीवियों के संघों और समुदायों, यहाँ तक कि विश्वविद्यालयों को भी मानव मूल्यों के रक्षार्थ संघर्ष के मैदान में आ जाना चाहिए। विश्वविद्यालयों को भी मानव मूल्यों के संघर्ष के मैदान में आ जाना चाहिए। उनके व्यवसाय का राजनीतिकरण अपरिहार्य एवं वांछनीय होने चाहिए। उनके व्यवसाय का राजनीतिकरण अव्यवसायी और वांछनीय होना चाहिए। ओके बच्चों, उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन और आंसर आप लोग को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में प्रश्न नंबर एट बताएंगे हम आप लोगों को। वीडियो में इसी तरह बने रहिएगा और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा अगर चैनल अच्छा लगे तो। Thanks for watching, thanks for Bareilly.